Hello students, welcome to AyurMedical Classes. Start करते हैं अपना अपने लेक्चर क्रियाकल्प, जो है थेरेपेटिक प्रोसीजर और एक शॉर्ट नोट जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले इस लेक्चर में पहले मैं कहना चाहूँगी thank you for coming students, जो आपने AyurMedical Classes को ज्वाइन किया। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। आज हमारा पॉइंट जो है वो है आपके ही सिलेबस का, जो कि हमारे चैनल का मेन मोटिव है, कैसे हम पूरे सिलेबस को कवर कर रहे हैं। तो इतना आपका कम्प्लीटली प्रीवियस वीडियो में हो चुका है। आज का लेक्चर है क्रियाकल्प। तो नेत्र की सामान्य और विशेष चिकित्सा में हम क्रियाकल्प के बहुत ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके पाँच से दस मार्क्स गेन करने में हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ पे कैसे हम अपने मार्क्स को इम्प्रूव करते हैं वो हम बताते हैं। स्टार्ट करते हैं कि क्रियाकल्प होता क्या है। तो ये है method of preparation of five therapeutical procedure. ठीक है, अगर इसे हम जानना चाहें तो आपको एक बहुत ही प्यारे श्लोक में कहा गया है, क्रियाणाम तर्पणम पुटपाक शेक प्रभृतानाम कल्पनम कारणम क्रियाकल्पस्थम। तो ये जो पूरे प्रोसीजर होते हैं उन्हीं को क्रियाकल्प कहते हैं। इस थेरेपेटिक प्रोसीजर को कैसे क्या क्या है, जिसमें ऑकुलर डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने के लिए हम जो भी मेथड यूज़ कर रहे हैं उन्हीं मेथडों को कहा क्रियाकल्प। तो पांच जो प्रोसीजर्स हैं उनका नाम हमको आचार्य सुश्रुत ने अपने उत्तर तंत्र में बताया है। तो उत्तर तंत्र में हम क्या देखते हैं कि आचार्य सुश्रुत के संहिता में उत्तर तंत्र के अठारहवें अध्याय में हमें इन पांचों का वर्णन मिला है: तर्पण, पुटपाक, शेक, अशुतन और अंजन। इस पूरे लेक्चर में हम यहाँ पे आपको इन्हीं पांच के बारे में बात कर रहे हैं। नेक्स्ट जब हम चलेंगे तब आगे हम आपको नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उसमें हम क्या योग्य है क्या अयोग्य है इसको इंक्लूड करेंगे। मेन इन प्रोसीजर को क्या क्या इंपॉर्टेंट है, कैसे हम देख रहे हैं, जो एग्जाम में आपको मेन मार्क्स गेन कर रहा है। तो शुरू करते हैं अगर हम अपने टॉपिक को। तो नेत्र तर्पण में नेत्र स्नेहन के लिए जो करते हैं, यानी पूरे नेत्र स्नेह, नेत्र को स्नेह करने के लिए जो तर्पण किया जाता है। तो देखो उसमें होता क्या है, कोई भी जो रोग है, जिन रोगों के लिए जैसे कि नेत्रों के आगे अंधेरा दिखाई दे रहा हो, शुष्क हो गई हो नेत्र, स्निग्ध हो ना दिखाई देती हो, वर्तम कठिन हो गया, वर्तम यानी जो आईलिड्स होती हैं, पक्षम गिरते हैं यानी आई लैसेस जो होते हैं, इनमें जितने भी प्रोसीजर होते हैं, ठीक है, इनमें जितने भी प्रोसीजर, इनमें हम जो होते हैं जैसे बहुत ज़्यादा डल हो गया, विजुअल एक्टिविटी नहीं सही होती है, तो हम क्या करते हैं, तर्पण स्नेहन कर रहे हैं। ठीक है, तो गंभीर रूप से अगर पीड़ित हैं तो उनमें भी हम क्या करते हैं, तर्पण करते हैं। इन्हीं पूरे प्रोसीजर में हम करते क्या हैं, जो नेत्र कोश होता है यानी ऑर्बिट हो जाता है, तो आई ऑर्बिट होती है, उसमें घृतमंड को धारण करते हैं। घृतमंड को धारण करने के लिए हम घृतमंड क्यों कह रहे हैं, तो देखो नेत्र तर्पण में सबसे मेन क्या है, जो नेत्र होता है, नेत्र की जो क्रिया होती है उसमें हम नेत्र कोश यानी जो ऑकुलर ऑर्बिट्स है, जो भी ऑर्बिट आई ऑर्बिट होता है, उसमें हम घृतमंड को जल से गुथी दंड, जो उड़द की दाल होती है, देखो यहाँ पे जो मेंशन हो रहा है वो उड़द की दाल है, ठीक है, उसकी पिट्ठी बना करके, सॉरी उड़द की दाल को जो गुथ देते हैं आटा, और उससे पूरे बॉर्डर को कैसे हम, इस पिक्चर में मेंशन है कैसे हम पूरा आँख को गोल के ऑर्बिट को कवर करते हैं कि जिसमें हम घृतमंड डालें तो वो बाहर ना आ जाए, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, इसी को आप प्रोसीजर में लिखते हैं, ठीक है, विधि में जब आपके मार्क्स एग्जाम में कॉपी कर लिख रहे होते हैं तो चारों तरफ से समान आधार होता है कि बाहर जो औषधि डालो चाहे जो भी, तो यहाँ घृतमंड का प्रयोग कर रहे हैं वो बह ना जाए। वाग्भट ने यहाँ पे एक, एक मेन पॉइंट आप नोट करना, वाग्भट ने ये तर्पण में औषधि सिद्ध घृत का प्रयोग किया था, सुश्रुत ने इस चीज़ का मेंशन नहीं किया है, ठीक है। तिमिर रोग और रक्तांध में जैसे जो रोगों का नाम से बताया गया है ये वसा का प्रयोग करते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके पीजी पॉइंट ऑफ व्यू से भी इन चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करके लिखना होता है, तो ये अपने एग्जाम में मेंशन करो जो आपको अच्छे मार्क्स दिलाते हैं। नेक्स्ट आप चलते हो तो आता है घृतमंड का धारण काल। मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप अपने आंसर लिखते टाइम धारण काल जरूर लिखोगे। स्वस्थ पुरुष में 500 मात्रा, कफज रोग में 600, पित्तज रोग में 800 मात्रा और वातज रोग में 1000 या इससे अधिक। अब ये धारण काल क्या है, तो याद रखना हम जब भी ये कालों काल की बात करते हैं तो एक निमेष काल की बात हम करते हैं। मात्रा जो शब्द इस्तेमाल है, मात्रा का यहाँ का मतलब है कि निमेष मात्रा, जैसे कि हम कुल निमेष मात्रा, उन्मेष और निमेष इन दोनों प्रक्रिया को पूरा करने में जो एक होता है, या फिर एक चुटकी बजाने में चारों ओर हाथ घुमा करके चुटकी बजाने में जितना समय लगता है उसको हम कहते हैं एक मात्रा। तो ये कहा जाता है, आपको मिलता है कि निमेष मात्रा में कि एक जानू के चारों ओर हाथ घुमाकर जो चुटकी बजाते हैं उसमें लगा हुआ समय जो होता है वो मात्रा होता है, ठीक। गुरु वर्ण का उच्चारण करने जितना समय लगता है उसे कहते हैं मात्रा, ठीक है। तो यहाँ मात्रा की पलक निमेष उन्मेष जो, जो आँख की गिरने और पलक की झुकने में जो भी समय लग रहा है उसे कहते हैं। तो यहाँ पे मात्रा शब्द को मैंने डिफाइन इसलिए कर दिया कि आपको अगर ये भी लिखना चाहो तो नीचे नोट डाउन करके अपने आंसर में लिख सकते हो कि यहाँ मात्रा क्या है, ठीक है। नेक्स्ट आप चलते हैं तो आपका आता है रोगों के आधार पर। तो संधि रोग 300 मात्रा, वर्तमगत में 1000 मात्रा, शुक्लगत में 500, कृष्णगत में 700। तो कृष्णगत में जो है ये रोग है, मैंने पहले प्रीवियस वीडियो में दे दिया है, इसे ज़रूर देखना। 700 मात्रा है। स्टूडेंट्स इन सब पॉइंट्स को लिखना बहुत ज़रूरी होता है। आप जितने भी लिखेंगे, जितना नंबर लंबा आंसर करेंगे, लेकिन ये पॉइंट ज़रूर मेंशन करो जो कि एग्जामिनर्स को चाहिए होता है आपकी कॉपी में, ठीक है। दृष्टिगत में 1000 से 800 मात्रा।
नेक्स्ट चलते हैं, तो आपका आता है विधि। तो आचार्य सुश्रुत ने अपनी संहिता में विधि पूर्व कर्म, पश्चात कर्म, ठीक है, पूर्व कर्म, पश्चात प्रधान कर्म और पश्चात कर्म, इनको मेंशन किया है। तो इनको कैसे, पूर्व कर्म में यही है कि तर्पण करने से पहले रोगी का शोधन कर दे, वमन विरेचन और इन स्नेहन से स्नेहन के द्वारा इन सब, क्योंकि तर्पण एक स्नेहन ही विधि है, स्नेहन ही कर रहा है, लेकिन रोगी का शोधन होना चाहिए, वो मन, मन जो है उसका शांत होना चाहिए, उसको जब भी हम करें उसका भोजन जो होता है वो जीर्ण हो जा, हो चुका हो, ठीक है, उचित काल हो, यानी किस समय, अगर रात्रि है तो जैसे जब उस तर्पण का उचित काल चल रहा हो, बहुत गर्म मौसम ना हो, बहुत ठंड मौसम ना हो, उचित काल समय हो, ठीक है। प्रधान कर्म में वही पूरी विधि होती है, सॉरी प्रोसीजर जो होता है उसका। तो रोगी को उतान लेटा देते हैं, जल से गुथे हुए उड़द की दाल से जो आटा बनाते हैं उसको रोगी के नेत्र को यानी पूरे ऑर्बिट मार्जिन में हम पूरा कवर करते हैं, जैसा कि भी आपको चित्र में दिखा दिया, पूरा पिक्चर आप देखिए हो। एक दृढ़ पाली बनाते हैं, यानी दृढ़ एक पूरा बॉर्डर बनाते हैं, उसमें उष्ण जल में द्रवित को, जो उसमें उष्ण जल में द्रवित यानी उष्ण जल में द्रवित घृत होता है, ठीक है, घृत है, उसको हम पूरा का पूरा क्या करते हैं, अग्रभाग में भर देते हैं, ठीक है। तो घृत मंड को भर देते हैं। दूसरा पश्चात कर्म में जब ये सब प्रोसीजर हो जाएगा तो जौ के गुठे हुए आटे से सेवन कर देंगे पूरा उसको, और नेत्र का शोधन कर देंगे, कर पूरा शोधन करते हैं, वहाँ से पूरा हटा देते हैं। और घृत के जो स्नेह होता है, घृत का जो वीर से प्रेत, अगर घृत जैसे कफ वैचिक जो होता है वो कफ बढ़ जाए तो हम उसे धूमपान से नष्ट करें, क्योंकि ये पश्चात कर्म है। पूरा प्रोसीजर करने के बाद अगर ये सब चीज़ हो रहा है तो हम धूमपान से कफ का को नष्ट भी करते हैं। तो ये चीज़ें पूरे तर्पण। लास्ट वन आपका तर्पण में मर्यादा काल। तो मर्यादा काल नोट करोगे, मर्यादा काल में आप देखोगे कि एक दो एक तीन पाँच, अगर वातज है तो एक दिन करते हैं, पित्तज है तो तीन दिन करते हैं, कफज है तो पाँच दिन करते हैं। और दोष जिस हिसाब से प्रबल है उसके अनुसार रूक्ष है, स्निग्ध है, क्या है, धूम है, उस हिसाब से चिकित्सा का हम प्रयोग करते हैं, वहाँ नष्ट करना है या सेक करना है। तो तर्पण मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारा टॉपिक पुटपाक। तो स्टूडेंट पुटपाक क्या है? तो पुटपाक जो है वो घृतमंड के स्थान पर औषधि द्रव्य, मेन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, औषधि द्रव्य के स्वरस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तर्पण में घृत मंड का प्रयोग करते हैं और इसमें औषधि द्रव्य के स्वरस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। इसके तीन भेद, बाकी सारे प्रोसीजर हैं वो तर्पण के अनुसार होते हैं। तो पुटपाक में हम औषधि द्रव्य के स्वरस का प्रयोग करते हैं। स्नेहन पुटपाक, लेखन पुटपाक, रोपण पुटपाक पुटपाक। तो स्नेहन में अतिरुक्ष नेत्र जो होता है तो स्नेहन, अति स्निग्ध होगा तो लेखन करेंगे, और रोपण जब करेंगे जब पित्त रक्तवात या व्रण युक्त, आपको पता ही है व्रण होते हैं तो उसमें रोपण की नहीं वो हीलिंग के लिए रोपण का प्रयोग करा जाता है। तो यहाँ पे आप रोपण प्रयोग करेंगे।
दूसरा, आप चलते हैं नेक्स्ट में। तो नेक्स्ट पॉइंट अगर आप देखोगे तो स्नेहन, लेखन और रोपण में कौन सी औषधियों का प्रयोग किया जा रहा है ये जानना जरूरी है। तो यहाँ पे पूरा मैंने मेंशन कर रखा है कि जो स्नेहन है उसमें आप अनुप मांस, लेखन में जो जांगल जीवों का मांस, उसके बाद ये सैंधव लव, समुद्र या शंख भस्म, प्रबाल भस्म, ताम्र भस्म, इनका प्रयोग करते हैं। रोपण पुटपाक में दूध या जांगम मांस का प्रयोग करते हैं। जांगल मांस में हम यही है कि मधु, घृत और अतिरिक्त द्रव्यों का प्रयोग करते हैं जो मेन है। तो ये आप इन चीज़ों को मेंशन करने के साथ एक चीज़ और मेंशन करते हो, वो क्या है कि स्नेहन सौ दो सौ मात्रा और एक सौ मात्रा लेखन और आपका तीन सौ मात्रा होता है रोपण में, ठीक है। धारण करने का काल है तो धारण काल को मेंशन कर दो तो आपका पुटपाक का ये आंसर कंप्लीट होता है। जो मेन मेन आप पॉइंट है उन्हें मेंशन कर रहे हो, ठीक है। अब जब आप ये पूरा तर्पण पुटपाक लिख लेते हो तो पुटपाक पर हमने लिखा क्या, मेन मेन पॉइंट लिख दिया और बाकी आप जो प्रोसीजर भी आंसर करते हो वो सब लिख लेते हो। तो ये मेन पॉइंट एग्जामिनर को चाहिए चाहिए। लास्ट जो आपका इसके बाद आता है अश्वतन। तो अश्वतन क्या है, नेत्र को खोल के दृष्टि के बीच में नेत्र से दो उंगुल ऊंचाई से औषधि को बूंद बूंद टपकाते हैं, तो, तो बूंद बूंद डाला जाता है, अश्वतन होता है। और ये तीन तरह का होता है, स्नेहन, लेखन, रोपण। इसमें एक चीज़ है, देखो यहाँ पे मेंशन करिए किस तरह औषधि यहाँ पे एक लिया है पात्र में और पात्र में कैसे बूंद बूंद करके गिराई जाती है। तो लेखन, स्नेहन, रोपण जो तीन ही टाइप बताए गए हैं उनको कैसे कैसे करना है कि कितनी बूंद बूंद गिरानी, तो उन बिंदुओं का बताया गया कि सात आठ बिंदु गिरा देंगे, स्नेहन में दस बिंदु गिराएंगे, रोपण में बारह बिंदु गिराएंगे। तो ये पूरी जो है ऊंचाई से गिरा जा रहा है, कितनी ऊंचाई वो भी मेंशन करिए कि ये हम दो अंगुल ऊंचाई से गिरा रहे हैं, ठीक है। तो ये जो मेन पॉइंट है, ये दो अंगुल ऊंचाई से गिरा रहे हो, नेत्र को खोल के दृष्टि के बीच में गिरा रहे हो, ये चीज, ये इसके तीन भेद होते हैं। मात्रा का धारण काल सौ मात्रा धारण काल होता है। फिर अगर कफज है तो पूर्वाह काल में, वातज है तो अपराह काल में, पित्तज है तो मध्य काल में हम देते हैं। अगर कफज है तिक्त उष्ण रूक्ष हो तो क, और कफ देंगे औषधि, और तिक्त व स्निग्ध हम कब देते हैं, जब वातज होता है, मधुर व शीत कब देते हैं, जब वो पित्तज होता है। तो आपको साफ साफ पता चल जाता है कि इस इन पूरे पॉइंट्स में आपको मेन मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट को मेंशन करना है। तो आप इस तरह से ये सारणी बना के दे सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट आप आते हो तो आपका लास्ट वन होता है नेत्र सेक, ठीक है। नेत्र सेक परिषेक क्या है, तो अब तक आंखों को जो है खोल करके ही दे रहे हैं, लेकिन नेत्र सेक में एक मेन पॉइंट होता है, इस क्रिया में हम नेत्र को बंद करके देते हैं, ठीक है। ये तीन है, लेखन, दो, दूसरी बात इसे परिषेक कहते हैं, ठीक है। तीसरी बात जो इसमें कहा जाता है कि जो मात्रा होती है वो पुटपाक से दुगुनी होती है। तो ये भी पॉइंट आपको ऐसे मेंशन हुआ मिलता है कि पुटपाक जो है, पुटपाक से दुगुनी धारण काल इसमें लेते हैं। अब वो धारण काल कैसे क्या है तो वो भी चीज़ आप देख लीजिए कि यहाँ पे लेखन में 200 मात्रा, ठीक है, लेखन में 200 मात्रा, स्नेहन में 400 और रोपण में 600। तो पुटपाक में देखिए 300 था, उसी का जस्ट दुगना कर दिया गया, स्नेहन का 400 कर दिया गया और लेखन का 200। तो ये जो पॉइंट है, मेन पॉइंट है जो अपने एग्जाम में आपको दिखाना ही दिखाना है कि हाँ ये, ये आपको पता है, ठीक है। उसके बाद अमलतास और चतरांगुल जो जिसे बोलते हैं अमलतास को, उसका प्रयोग करा जा रहा है यहाँ पे औषधि के रूप में। तो ये एक सामान्य एक बताया गया, तो उसमें बताया गया कि नेत्र शेक में अमलतास का, का सेचन करते हैं, ठीक है। तो वो क्या है, नेत्र का शोषण धाराओं से, शोषण धाराओं से सिंचन किया जा रहा है, वो शेक होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पॉइंट आप मेंशन करोगे एग्जाम में। यहाँ मैं पूरी वीडियो, एक शॉर्ट वीडियो है, ये शॉर्ट में हम ये बताना चाह रहे हैं कि इस कैसे आप नोट अपनी इम्पॉर्टेंट पॉइंट को मेंशन करोगे। आपकी बुक्स में सब कुछ अवेलेबल है, तो नोट डाउन करते जाओ। ये वीडियो आप बार बार रिपीट करके देख सकते हो, जिससे कि आपको ये पॉइंट्स क्लियर हो जाए और आपको पाँच से दस बीस मिनट में आप कैसे पूरा पूरा रिवाइज कर ले जाओगे। लास्ट वन है अंजन। तो पांचवा प्रोसीजर अंजन है। तो अंजन जब बहुत ज़्यादा रोग तीव्र ना हो, ठीक है, रोग नॉर्मल एक्यूट स्टार्टिंग के स्टेज पे होता है, और या फिर हम नींद को स्वस्थ रखें, हेल्दी रखें, हमारी दृष्टि जो है वो बनी रहे, अच्छी रहे, जो आईज भी हैं वो कम्प्लीटली हेल्दी रहे, उसके लिए हम जो करते हैं वो अंजन है। तो ये लिखा हुआ है कि रक्षार्थ दृष्टि दोष प्रसादनार्थ अंजन द्रव्यों को, यानी जो भी का अंजन करने वाले द्रव्य होते हैं उनसे करते हैं। वर्तम कोश में क्या शला, या तो शलाका द्वारा या तो हम आगे की भाग की जो उंगलियां होती हैं उनसे हम ये करते हैं, ठीक है। तो वर्तम भाग जो यानी आगे के होते हैं आईलैशेस के भाग पर हम उंगली से लगाते हैं वो अंजन कर्म, या तो शलाका से लगाओगे या तो उंगली से। और कहाँ वर्तम भाग जो आगे, तो ये आपका आईलैश आईलिड्स होती हैं उन पे लगाया जाता है, तो ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। और लास्ट वन आपका सबसे ये पॉइंटर है जो लेखन रोपण प्रसाधन। तो यहाँ लेखन रोपण प्रसाधन होता है। लेखन जो होता है वो मधुर रस को छोड़ के शेष सभी द्रवों से किया जाता है। रोपण अंजन जो होता है वो कषाय व तिक्त रस से कुछ स्नेह मिला के किया जाता है। प्रसादन जो होता है वो मधुर रस प्रधान द्रव्य से किया जाता है, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है, प्रसादन में हम स्नेहन की मात्रा यानी जो स्नेह होता है, आपने पढ़ा होगा स्नेह जो होते हैं चार प्रकार के होते हैं, ठीक है, घृत वसा और तैल। तो यहाँ पे प्रसाधन में हम स्नेहन की मात्रा बढ़ा देते हैं। कफ, और दूसरी बात एक पॉइंट, कफ में लेखन अंजन, वात में रोपण अंजन और पित्त में प्रसाधन अंजन करते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आप नोट करोगे। लास्ट वन है आपका स्वरूप के आधार पे अंजन, गुट्टिका, रसांजन और चुरांजन का ये जो आपको है ये मिलता है एग्जाम में, या फिर आपको ये अभी संहिताओं में मेंशन होते मिलते हैं कि ये स्वरूप के आधार पे। तो हरेणु वर्ड यूज किया जाता है। हरेणु शब्द क्या है? हरेणु है मात्रा मटर, मटर के बराबर गुटिका, ठीक है। उतना अंजन करने के लिए हम औषधि को लेते हैं, वो है हरेणु मात्रा। रसांजन में हरेणु मात्रा का ही प्रयोग किया गया है। चूड़ांजन में शलाका का प्रयोग किया गया। तो शलाका शब्द कैसे? तो देखो, रसांजन में श्रेष्ठ चूड़ांजन, प्रदोदय अंजन, तगराधमंजन, शिलाजन, कसादत्त पथ्य पथ्यादवर्ती। तो ये एक श्लोक है जो आप मेंशन कर दो, इसको नहीं याद आता तो इससे आप ऐसे बताओगे कि लेखन में एक हरेणुवर्ती दो शलाका, प्रसादा में दो हरेणुवर्ती तीन शलाका, रोपण में दो हरेणुवर्ती या चार शलाका। तो ये जो मात्रा यहाँ पे दी गई है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में लिखने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको लिखना ही है, ठीक है। हरेणु मात्रा, तो वर्ती के लिए हरेणु मात्रा में दो या दो शलाका दीजिए, ठीक है, और या फिर आप क्या कीजिए तीन शलाका दीजिए या फिर चार शलाका दीजिए रोपण में, या दो हरेणुवर्ती दीजिए। तो हरेणुवर्ती की मात्रा हरेणु शब्द में ले सकते हैं और शलाका की शलाका के में। तो इनको ये इक्वलिटी बताई गई यहाँ पे कि या तो आप दो शलाका दो या फिर एक हरेणुवर्ती दो। तो ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट। तो आपको ये वीडियो कैसे लगी, आपको ये पूरे शॉर्ट नोट्स कैसे लगे, अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस चैनल पर बने रहिएगा। Thank you for watching, keep supporting.